हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। जैसा कि आप लोग यूट्यूब पर जो है वीडियो देख ही चुके होंगे कि बहुत सारी वीडियो बन चुकी हैं कि मंडे को आपका जो है UPSI का UPSI का जो है Result आने वाला है। और कुछों ने ये कहा है कि होली से पहले आ जाएगा, तो कुछों ने ये कहा है कि होली के बाद आएगा। तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि आपका Result जो है वो कब तक आ सकता है और रिवाइज्ड आंसर की जो होगी आपकी वो साथ ही आ जाएगी या उसमें कुछ टाइम लगेगा। इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर हूं और इसका जो लास्ट नोटिस आया था वो 4 मार्च को इसमें अपलोड किया, किया गया था। उसके बाद से अभी तक कोई नोटिस आपका नहीं आया है। आज 12 मार्च हो चुकी है, लेकिन फिर भी अब जानकारी मिली है कुछ लोगों को कि मंडे तक आपका जो है Result आ जाएगा। अब पता नहीं कहाँ से मिली है, अंदर से मिली है, डिपार्टमेंट में शायद उनका कोई जानने वाला हो या कुछ हो, तो उन्होंने ये जो जानकारी है ये वायरल की है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसकी जो सच्चाई है वो कहाँ तक है। कुछ जो होली के बाद बोल रहे हैं या होली से पहले बोल रहे हैं, तो होली के आसपास, होली के आसपास तक आपको कुछ ना कुछ देखने के लिए मिल सकता है। क्यों? क्योंकि UPSI का जो Result है वो काफ़ी डिले हो चुका है ऑलरेडी, तो इसलिए जो भर्ती बोर्ड है वो इस वैकेंसी को जल्दी लेने के लिए बहुत ही अच्छे कदम उठा रहा है और जल्दी। जैसा कि आप देख सकते हैं, आपको सबको पता ही है कि इसका एग्ज़ाम जो है 2 दिसंबर तक चला था और बारह, बारह नवंबर, बारह दिसंबर को है जो इसकी आंसर की आपकी अपलोड कर दी गई थी। अगर 12 दिसंबर से हम लगाते हैं तो आपकी आंसर की के बाद भी काफ़ी दिन निकल चुके हैं, लेकिन Result के लिए अभी कोई भी अपडेट नहीं आई है। Result जल्दी आने की जो संभावनाएँ हैं वो मार्च के अंदर ही हैं, यानी कि मार्च के अंदर ही आपको जो Result है UPSI का वो देखने के लिए मिल जाएगा। हाँ, डीवी जो इस, इसके बाद आपका डीवी और pst होगा उसके बारे में मार्च में नहीं कहा जा सकता। मार्च में dv/pst आपकी नहीं हो सकती, ये आपकी नेक्स्ट मंथ में ही होंगी। अप्रैल या अप्रैल के लास्ट में ही आपकी जो है dv/pst कंडक्ट होगी और उसके बाद कहीं जाके आपकी रनिंग का नंबर आएगा। अब होली से पहले अगर आपका Result आता है तो आपकी dv/pst कब तक हो सकती है? अगर होली से पहले आपका Result आता है तो आप ये मान कर चल सकते हैं कि अप्रैल के मिड में आपकी जो है dv/pst हो जाएगी। लेकिन अगर होली के बाद आता है, यानी कि मार्च के एंड में अगर आपका जो Result है वो आता है तो आपकी dv/pst जो है वो अप्रैल के लास्ट में होगी। यानी कि इसमें आपका एक महीने से ज़्यादा समय या फिर एक महीने तक समय आपका इसके अंदर लग सकता है, क्योंकि dv/pst के बाद आपको रनिंग के लिए ज़्यादा समय नहीं दिया जाएगा। अगर मैं बात करता हूँ पिछली वैकेंसी के बारे में तो जिस दिन आपका dv/pst हुआ था तो उससे कुछ ही दिन बाद आपका जो है रनिंग के लिए जो है शेड्यूल जारी कर दिया गया था। तो dv/pst के बाद इस, इस जो भर्ती है ये UPSI की, इसमें बहुत ज़्यादा चरण नहीं बचेंगे, सिर्फ एक रनिंग चरण बचेगा और आपका एक मेडिकल होना बाकी रह जाएगा। लेकिन उससे पहले अगर मैं बात करता हूँ कंप्लीट भर्ती आपकी कब तक हो जाएगी, तो छठे या फिर सातवें महीने तक आपकी जो है ये सारे प्रोसेस जो है कंप्लीट कर लिए जाएंगे और उसके बाद आपका फाइनल Result आने के लिए तैयार होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। Thank you.